गर्मियों में हमें ठंडा ठंडा डेजर्ट बहुत पसंद होता है और डेजर्ट खाने का ना कोई वक्त नहीं होता है, चाहे सुबह हो या शाम, हर वक्त ही अच्छा लगता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पंद्रह से बीस मिनट में बनने वाली बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ब्यूटीफुल डेजर्ट की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे बहुत ही कम सामान से। डेजर्ट देखने में इतनी रिच लगेगी, खर्चा उतना ही कम और स्वाद तो पूछिए मत। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो चलिए आज की झटपट और आसान रेसिपी शुरू करते हैं।
Sevai fruit custard बनाने के लिए एक पैन में हम एक छोटी चम्मच ghee गरम करेंगे। जैसे ही ghee गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे आधा कप सेवई। तो सेवई मैंने यहाँ पे कच्चा इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो भुना हुआ सेवई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप रोस्टेड या भुना हुआ सेवई इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये वाला प्रोसेस जो है वो आप स्किप करें। तो यहाँ पे ना सेवई को हम मीडियम flame पे तब तक भुनेंगे जब तक इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए। ऐसे भुना हुआ सेवई जो है ना, जो ghee में हम घर में भूनते हैं, उसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो सेवई को हमने भून लिया है, अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो दूध ना हमें दो कप इस्तेमाल करना है। पहले हम डेढ़ कप डालेंगे, बाद में जब हम इसमें custard powder डालेंगे तब उसमें दूध ऐड करेंगे। दूध डालने के बाद इसे पहले अच्छे से मिला दें और उसके बाद धीमी आंच पे इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि सेवई जो है वो अच्छे से उबल नहीं जाए, यानी पक नहीं जाए। तो इस प्रोसेस में आपको कम से कम चार से पाँच मिनट लगेंगे। गैस का flame हम धीमा रखेंगे और इसे ऐसे मिलाते रहेंगे। तो यहाँ पे सेवई जो है वो सेवेंटी परसेंट पक गया है, तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो एक चौथाई कप के करीब आप इसमें चीनी डाल दें। चीनी जो है ना वो बाद में डालें, शुरुआत में चीनी नहीं डालना है। जब सेवई पक जाए तब आप उसमें चीनी ऐड करें। चीनी डालने के बाद गैस का flame धीमा कर देंगे और इसे दो मिनट और उबालेंगे। तो यहाँ पे सेवई हमारी ऑलमोस्ट पक गई है, ये देखिए। अगर आप नॉर्मल सेवई बना रहे हैं तो यहाँ पे गैस को बंद करके सर्व कर सकते हैं, लेकिन अगर आप custard powder वाला बना रहे हैं ना तो आपको क्या करना है कि दो छोटी चम्मच custard powder लेना है। मैं यहाँ पे वनीला फ्लेवर्ड का custard powder का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी डाल के हम इसका एक सेमी थिक बैटर बना लेंगे। ये देखिए, इसमें लम्स नहीं होना चाहिए। तो ये हमने custard powder का बैटर बना लिया है। अब हम क्या करेंगे ना कि इसे एक बार मिक्स करेंगे और कस्टर्ड का जो घोल बना है वो हम डाल देंगे। कस्टर्ड का घोल डालने से पहले आप इसमें ये बचा हुआ आधा कप दूध डाल दें ताकि इसकी जो थिकनेस है वो कम हो जाए। काजू और बादाम जो आपको पसंद है वो आप ऐड कर सकते हैं, ये इसमें ऑप्शनल है। मिला दें इसे। तो ये हमारा सेवई जो है वो बन के तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे ये कस्टर्ड का घोल। तो इसे डालने से पहले क्या करेंगे ना कि इसे मिक्स कर देंगे और आप इसे जब सेवई में ऐड करेंगे तो एक हाथ से सेवई को मिक्स करते रहें ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। custard powder में कॉर्नफ्लोर होता है यानी स्टार्च, जो कि ऐसे थिकनेस को बढ़ा देता है। तो इसे डालने के बाद आप इसे पकाएं नहीं, बस गैस को बंद कर दें तुरंत। अगर आपको लग रहा है कि आपका कस्टर्ड बहुत ज़्यादा थिक हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म दूध डाल के इसकी थिकनेस कम कर सकते हैं। तो ये हमारा कस्टर्ड बन के तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद इसे ठंडा हो जाने के लिए छोड़ देंगे। तो जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब आप इसे फ्रिज में रख दें एक घंटे के लिए। एक घंटे बाद ये हमारा बहुत ही टेस्टी sevai custard बन के तैयार हो गया। ये देखिए।
custard जो है वो हम डेजर्ट में खाते हैं और ये ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है। तो आप इसे ना बनाने के बाद फ्रिज में रख दें एक घंटे के लिए, जब ये ठंडा हो जाएगा तब आप इसे सर्व करें, तब इसके खाने का मज़ा जो है वो दुगना हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसे ठंडा कर लिया है, अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो सर्विंग glass आप अपने हिसाब से लें और ये देखिए है ना एकदम क्रीमी टेक्सचर वाला, बहुत ही अमेजिंग। तो हम सबको सेवई भी बहुत पसंद होती है और custard भी बहुत पसंद होता है और जब आप इन दोनों को ऐसे मिक्स करके बनाएंगे ना तो इसके टेस्ट का मैं क्या बताऊँ, मतलब मज़ा ही आ जाएगा आपको, बहुत ही अमेजिंग बनता है। अगर आपने कभी नहीं ट्राई किया है तो आप एक बार custard powder डाल के इस सेवई की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और सर्व करते वक्त ना जैसे हम fruit custard बनाते हैं वैसे ही इसके ऊपर कटे हुए फल डाल देंगे। फल आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जो आपको पसंद है। मैंने यहाँ पे सेब डाला है, अनार डाला है, इसके ऊपर थोड़े से अंगूर डाल देंगे। कलरफुल जो है ना फ्रूट्स वो इसकी शोभा को और भी बढ़ा देता है। ये देखिए, आप चाहिए तो केला भी डाल सकते हैं इसके ऊपर। तो यहाँ पे ये फल मैंने डाल दिया है और इसके बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ पे पिस्ता और बादाम इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए, तो है ना एकदम रिच डिश लग रही है ना। और हमने इसमें खर्चा बिल्कुल नहीं किया, मतलब सेवई बनाई है, सेवई बहुत ही सस्ती होती है, फ्रूट हमारे घर पे रहता ही है, थोड़ा सा काजू बादाम है तो डालिए, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो कम खर्चे में एकदम रेस्टोरेंट या फिर रेस्टोरेंट से भी अच्छा डेजर्ट आप घर पे बना सकते हैं, वो भी कम मेहनत में। आप इसे बना के रात को रख सकते हैं, अगर दूसरे दिन आपके घर में गेस्ट आने वाले हैं तो उस दिन भी सर्व कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग डेजर्ट बन के तैयार हो गया है। अगर आपके घर में कोई पार्टी है तो आप इसे ऐसे ग्लास में बना के और फ्रिज में रख सकते हैं। जब पार्टी स्टार्ट होने वाली है या ख़त्म होने वाली है तब आप इसे निकाल के दे सकते हैं। तो है ना मज़ेदार आइडिया। तो क्यों खर्चा करना जब सस्ते में घर पे इतना अच्छा डेजर्ट आप बना सकते हैं, वो भी सिंपल तरीके से। तो आप इस sevai fruit custard की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। जब भी आप इसे सर्व करें तो ध्यान रहे कि आप इसे फ्रिज में रख के ठंडा ठंडा सर्व करें तो ये खाने में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगता है। लेकिन अगर आपको सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।